हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अलका गोयल, स्वागत करती हूं आपका अपने चैनल पे। आज मैं आपको सिखाऊंगी टाइम देखना। कोई भी काम समय पर करने के लिए सबसे ज़रूरी होता है समय का पता होना कि हमें टाइम देखना आता है या नहीं। अब ये बताइए, हमें स्कूल जाना है और हम टाइम ही नहीं देख पा रहे हैं तो कैसे पता लगेगा क्या टाइम हो रहा है? तो आज हम टाइम देखना सीखेंगे क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब ये आपके सामने एक घड़ी है। घड़ी वैसे एक हाथ में बांधने वाली भी होती है, लेकिन हम वॉल क्लॉक से अच्छे सही तरीके से टाइम देखना सीख पाएंगे। इसमें थ्री टाइप ऑफ हैंड, तीन सुइयाँ होती हैं, आवर हैंड, मिनट हैंड और सेकंड हैंड। और इसमें ट्वेल्व तक, one two three four five, twelve तक काउंटिंग लिखी होती है। अगर इसमें एक सबसे आवर हैंड, जो ये सबसे छोटी होती है, आवर हैंड सबसे छोटी होती है, अगर ये टू पर है तो यानी टू ओ क्लॉक। अगर यही सुई फाइव पर आ जाती है तो फाइव ओ क्लॉक, यही सुई एट पर आती है तो एट ओ क्लॉक, अगर यही सुई टेन पर आती है तो टेन ओ क्लॉक। ये ये देखना बहुत ही आसान है। इसको बोलते हैं हम छोटे वाली सुई को आवर हैंड। अब हम मिनट हैंड की बात, मिनट हैंड थोड़ी बड़ी होती है, उसको काउंट करती है वो वन टू थ्री फोर, जब फाइव, जब वो ट्वेल्व से वन तक आने में उसे फाइव बार टिक टिक करना होता है और वन से टू पर आने के लिए फिर फाइव टाइम, यानी हम यहाँ पर आसान करने के लिए फाइव का टेबल लिख लेते हैं। फाइव, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, ये तो आपको याद ही होगा। अब ये बड़े वाली ये मिनट हैंड है, तो अगर ये सुई फोर पर है तो तब कितनी मिनट हुई है? ट्वेंटी मिनट। अगर यही सुई यहाँ पर आ जाती है तब कितनी मिनट होगी? थर्टी मिनट। अगर यही सुई यहाँ पर आ जाती है तो फोर्टी फाइव मिनट, और यही सुई यहाँ पर आ जाती है तो कितनी मिनट हुई? फिफ्टी फाइव मिनट। लेकिन बच्चों, इस सुई को पूरा चक्कर लगाने के लिए सिक्सटी मिनट, सिक्सटी बार टिक टिक करना होता है, तब हमारी आवर हैंड वन से टू पर या टू से थ्री या थ्री पर फोर पर पहुंचती है। यानी इन तीनों सुइयों में बहुत एकता होती है। इससे पता चलता है कि वन आवर छोटे वाली सुई जब एक आगे चलती है एक घंटा, तब मिनट वाली सुई को पूरा राउंड लगाना होता है, यानी वन आवर बराबर सिक्सटी मिनट। अब हम बात करते हैं सेकंड वाली। सेकंड वाली सुई को तो आपने देखा होगा, जो जल्दी जल्दी टिक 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 करते हुए दौड़ती रहती है ऐसे ऐसे, tick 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 tick. तो वो जब सिक्सटी टाइम टिक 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 करती है, तब ये मिनट हैंड, तब ये एक पॉइंट आगे होती है। यानी अगर तब फाइव मिनट हुई है और इसका पूरा चक्कर लगाने पर सेकंड हैंड का, तब सिक्स मिनट होगी। फिर पूरा एक राउंड लगाएगी तो फिर सेवन मिनट होगी, यानी वन मिनट बराबर सिक्सटी सेकेंड। अब तो आपको टाइम देखना आ गया होगा। चलो मैं आपसे पूछती हूँ, अब ये छोटी सुई फोर पर है और बड़ी सुई वन पर है, तो क्या टाइम हुआ है? यानी चार बजकर फाइव मिनट। अगर यही सुई को मैं थ्री पे कर देती हूँ मिनट हैंड को, तो क्या टाइम होगा? चार बजकर पंद्रह मिनट। आसान हो गया ना? तो अब आप थ्री टाइप ऑफ हैंड याद रखना। आवर हैंड जो घंटे का काम करती है, मिनट हैंड जो पूरा एक चक्कर लगाती है तब आवर हैंड एक पॉइंट आगे आती है। इसी तरह मिनट हैंड के लिए सेकंड हैंड पूरा राउंड लगाती है। तो ये वन आवर यानी सिक्सटी मिनट और वन मिनट सिक्सटी सेकेंड। इसी तरह बच्चों आपको टाइम देखना आ जाएगा। तो बच्चों, इस दुनिया की सबसे ताकतवर चीज़ समय है। पूरी दुनिया में समय से ज़्यादा कीमती कुछ भी नहीं है। तो वह हमें वक्त के साथ चलना चाहिए। वक्त को बर्बाद करने वाले को वक्त बंदर बना देता है। अपने समय का सही सदुपयोग करके ही हम अपने सपने पूरे कर सकते हैं। तो अपने टाइम का यूज अच्छे से करें और आगे बढ़ें, क्योंकि गुजरा हुआ समय कभी वापस नहीं आता। उम्मीद है आपको टाइम देखना आ गया होगा। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you, thank you for watch me.